DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
हिंदुस्तान के अन्नदाताओं को समझने के लिए दूरदर्शन किसान अलग अलग राज्यों में अलग अलग गांव में पहुंच रही हैं। जी हाँ, और इस सिलसिले में उत्तर प्रदेश पहुंच गई हूँ। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ राधिका चौधरी और आज की चौपाल चर्चा होने वाली है विज्ञान और किसान। कहते हैं कि विज्ञान के बिना जो है हमारा किसान तरक्की नहीं कर सकता। वाकई में, क्योंकि जिस तरह से कहा जाता है जय विज्ञान जय किसान और जय अनुसंधान का जो नारा दिया जाता है वो इसीलिए दिया जाता है कि अब हमारा जो किसान है वो विज्ञान के साथ बढ़कर तरक्की करे। इसके लिए सालाबाद गांव में पहुंच गए हूं। ये गांव है जालौन डिस्ट्रिक्ट का। पहले इस गांव की तस्वीर को आप समझिएगा और यहाँ के किसान किस तरह से तरक्की की तस्वीर बुन रहे हैं उसे समझने के लिए चंद कदमों की दूरी है। आप भी आज की चौपाल चर्चा का हिस्सा बनेगा और उत्तर प्रदेश की चर्चा आप तक पहुंचाने के लिए आपको देखनी होगी आज की हमारी चौपाल चर्चा। तो ये है हमारे सालाबाद की चौपाल चर्चा, सजकर संवर कर तैयार है हमारे अन्नदाता उत्तर प्रदेश के अलग अलग गांव से एक ही गांव में आकर आज की चर्चा करने वाले हैं। एक बार जोरदार से तालियां अपने आप के लिए, बहुत स्वागत। और हमारे किसान भाइयों की देखिए तादाद को देखकर समझ जाइए कि किस तरह से हमारे किसान जो है चौपाल में हिस्सा लेते हैं, विज्ञान से जुड़ते हैं और जानकारियों को समझते हैं। कृषि विज्ञान केंद्र से हमारे अधिकारी यहाँ पर बैठे हुए हैं और तमाम किसान भाई हैं। सबसे पहले मैं किसानों से ही शुरुआत करूंगी कि किस तरह से हमारे जो किसान हैं यहाँ पर तरक्की की तस्वीर को बुन रहे हैं। सर आप खड़े हो जाइए। जी, क्या नाम है आपका?
के बी सिंह सेंगर, कृष्ण बहादुर सिंह।
आप क्या मानते हैं कि आज से 10 साल 15 साल पहले वाली खेती में अगर विज्ञान आ जाता तो तस्वीर कुछ ऐसी होती जो आज है 2024 में?
नहीं नहीं, बिल्कुल विज्ञान का इसमें बहुत योगदान है। जो फसल हो रही है, जो वो हो रही है, इसका बहुत योगदान है। और कृषि विज्ञान केंद्र के हमारे वैज्ञानिक लोग पूरा सहयोग कर रहे हैं।
ज़्यादातर यहाँ इन गाँवों में बात करूँ, सालाबाद है, सालाबाद के आसपास के गांव हैं, क्या लगाते हैं?
यहाँ पे हरी मटर का ज़्यादा क्षेत्र है, जो सब्जी मटर जिसको कहते हैं वो हरी मटर का यहाँ पे बीज उत्पादन भी होता है, फली उत्पादन भी होता है। और यहाँ का जो बीज बनता है वो इंडिया में अच्छी क्वालिटी का बीज होता है, ए क्लास का बीज होता है, जो एक हज़ार रुपये कम से कम कुंटल ज़्यादा बिकता है अन्य प्रांतों के। बीज की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है।
अच्छा, हम्म, डबल आमदनी होती है,
हम्म, बिल्कुल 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 डबल हो।
यानी कि जो सपना था डबल आमदनी करने का वो सच हो गया।
नहीं नहीं, वो तो है ही, ये हरे मटर से बहुत वो हुआ है। हम्म।
ठीक है, बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद सर। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी, राधेश्याम त्रिपाठी, कुठौंद ब्लॉक से मैं रूरा जैतिया ग्राम। इस बुंदेलखंड में पहले ये दलहन का क्षेत्र था, अब यहाँ हर चीज़ जो है नए तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से खेती की जा रही है।
क्या वो बुंदेलखंड अब बदल गया है?
हाँ बिल्कुल बदल गया, अब यहाँ हर चीज़ की सुविधाएं हो गई हैं।
बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
जी प्रणाम। मेरा अभय सेंगर नाम है।
अच्छा, मैंने देखा है कि जो हमारा कृषि विज्ञान केंद्र है वो गांव को गोद लेता है, आ, उनके कुछ चिन्हित गांव होते हैं, लेकिन जो गांव चिन्हित नहीं है क्या वहां तक योजनाएं पहुंचती हैं या वो फिर वंचित रह जाते हैं?
नहीं पहुँचती हैं। पहुँचती इस तरह से है कि जो किसान सुनकर भी पहुँच जाता है कृषि विज्ञान केंद्र पर तो वहाँ से उसको निःशुल्क बीज वगैरह भी मिल जाता है और दवा वगैरह की जानकारी भी दी जाती है।
हम्म हम्म।
तो और उसमें उसको सिंचाई के साधन के लिए भी बताया गया है। तो गवर्नमेंट ने स्प्रिंकलर सेट वगैरह है पानी के और लघु सिंचाई के थ्रू ट्यूबवेल वगैरह भी शासन लगवा रहा है छूट पे।
देखिए, गवर्नमेंट तो बहुत कुछ दे रही है, आपके घर क्या क्या पहुंचा?
मेरे यहाँ पहुँचा है, मेरे यहाँ लघु सिंचाई से एक ट्यूबवेल भी पहुँचा है और स्प्रिंकलर शेड भी पहुँचा है जिसमें सत्तर अस्सी पाइप पाइप है, इंजन भी है और खेती बाड़ी भी जो है जब पानी के साधन पर्याप्त हो गया तो डबल फसल लेने लगे हैं।
जी। हम्म हम्म। बहुत धन्यवाद जी। सर आप भी खड़े हो जाइए। नमस्कार जी।
नमस्कार।
अच्छा सर, आ, क्योंकि कृषि विज्ञान केंद्र और विज्ञान और किसान की जब बात होती है, क्योंकि लगातार मैं आपके जालौन में हूँ, आप मुझे अलग अलग गांव से रूबरू करवा रहे हैं, सब्सिडी की बात करूंगी और मशीनरी की बात करूंगी, तो किस तरह की सुविधाएं आपका केवीके दे रहा है?
केवीके मुख्य रूप से <clears throat> जो टेक्नोलॉजी होता है, नई तकनीक होती है, चाहे बीज के रूप में हो, चाहे फसल सुरक्षा के रूप में हो, चाहे महिलाओं से संबंधित है, चाहे प्रसार से संबंधित है, उस तकनीक को जो है किसानों तक पहुंचाता है।
हम्म। जी।
जैसे हमारे यहाँ अभी तक यहाँ जो प्रजातियाँ लगती थी मटर का या गेहूं का, वो खासकर जो है लोकल प्रजातियाँ थी। अब वर्तमान समय में जैसे दलहन में मटर है, आपका चना है, मसूर है। मटर में दाल वाली जो मटर है उसमें वैरायटी आपकी I P F D twelve dash two है, I P F D thirteen dash two है, और हरा मटर में जो है I P F T F D ten dash twelve है। इसके साथ साथ जो सब्जी मटर है उसमें काशी नंदनी है, काशी उदय है, काशी अगेती है।
जी।
ये तीनों वैरायटी भारतीय सब्जी अनुसंधान केंद्र वाराणसी से निकली है।
और ये किसान जो है अब अपनाने लगे हैं। और पहले क्या होता था कि लोकल वैरायटी है, ये आर्किल का उपयोग ज़्यादा करते थे, तो उसके कंपेरिजन में इसका उत्पादन भी ज़्यादा हो रहा है और इसका बीज बना के तीन चार साल जो है अगले एक बार ख़रीदना पड़ता है और फिर उसको बार बार ये लोग उपयोग करते हैं।
हम्म। जी जी।
इसके साथ साथ हमारे यहाँ से चने की भी प्रजातियाँ जैसे I P C दो हज़ार छः डैश सतहत्तर है, आर बी जी दो सौ दो है, आर बी जी दो सौ चार है, ये सब प्रजातियाँ जे जी छत्तीस है जो किसानों तक पहुँच गई है। इसके अलावा गेहूँ में पहले प्रजातियाँ जो है जो जिसका उत्पादन बहुत कम था, उसके जगह पर करण बनना है, जो आज के डेट में किसान जो है साठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक ले रहा है उसका उत्पादन, वो किसानों के पास जो है पहुंच चुकी है। इसके साथ साथ जो प्रशिक्षण हम लोग देते हैं किसानों को, या जो युवा बेरोजगार या युवती जो बेरोजगार है उनको भी प्रशिक्षण दिया जाता है, जिससे वो अपना स्वरोजगार स्थापित स्थापित करते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे जो बच्चियां हैं ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएटेड ग्रेजुएशन की हैं, वो उनको ट्रेनिंग पाँच दिन की, सात दिन की, इक्कीस दिन की दी जाती है, जिससे वो अगरबत्ती बनाना हुआ, मोमबत्ती बनाना हुआ, जैम है, जेली है, केचप है, ये सब सारी चीज़ें वो बना के अपना रोज़गार स्थापित कर रही हैं।
हम्म। बैठ जाइए। बहुत अच्छा, बहुत धन्यवाद आपका, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी है। मैम आप भी खड़े हो जाइए। आपका क्या नाम है जी?
डॉक्टर राजकुमारी।
आप क्या देखती हैं?
आ, मैं एक्चुअली महिलाओं से संबंधित कार्यक्रम को देखती हूँ, उन्हें प्रशिक्षण देती हूँ ऑन कैंपस, यानी अपनी कैंपस में केवीके पे मैं प्रशिक्षण देती हूँ और गांव में जाके जिसे हम ऑफ कैंपस कहते हैं वहाँ पे हम महिलाओं को प्रशिक्षण देते हैं। जो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं होती हैं उन्हें हम प्रशिक्षण देते हैं कि मतलब इस तरह की हम चीज़ें उन्हें बनाना सिखाते हैं कि वो अपने ही घर में, अपने ही गांव में जो अवेलेबल चीज़ें होती हैं, जो सस्ती होती हैं, वो उसको उससे कुछ उपयोगी चीज़ें बना के वो अपने खुद के घर में काम आए इसके लिए। और दूसरा, अगर वो मार्केट बाज़ार के लिए भी अगर करना चाहती हैं तो वो बाज़ार में भी बेचकर मतलब अपनी आमदनी वो कमा सकती हैं, इंडिपेंडेंट बन सकती हैं।
हम्म।
क्योंकि जब तक वो आमदनी नहीं कमाएंगी, कुछ पैसा नहीं कमाएंगी, तब तक उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार नहीं होगा। तो इसको देखते हुए हम महिलाओं को अपने केंद्र पे गांव में जाके प्रशिक्षण देते हैं। इसके साथ ही साथ हम पोषण वाटिका पे भी जोर देते हैं कि वो अपने घर में एक कम से कम एक पोषण वाटिका अवश्य लगाएं। अगर उनके घर के आसपास जगह है थोड़ी बहुत तो वो इसको यूज़ करें, अदरवाइज़ खेत, अगर आपके पास खेत है तो आप खेत में छोटी सी जगह पे पोषण वाटिका लगाइए, जिससे उनके अंदर जो पोषक तत्वों की कमी है उसे दूर किया जा सकता है।
हम्म।
जैसे गांव में कुपोषण की समस्या है, उससे उसको दूर किया जा सकता है।
ठीक है।
क्योंकि फल और सब्जियां अगर वो लगाती हैं तो उन्हें सस्ती, मतलब बाज़ार में जैसे चालीस रुपये साठ रुपये किलो मिलती हैं।
तो क्या आज गांव की महिलाएं केवीके से आपसे जुड़ पा रही हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल, और लगभग दो से तीन हज़ार महिलाओं को मैंने प्रोत्साहित करके पोषण वाटिका लगाने के लिए उन्हें प्रेरित भी किया है।
बैठिए, अगर आपने इसी तरह काम किया तो हर घर एक पोषण वाटिका ज़रूर होगी। जी नमस्कार जी।
नमस्ते मैम, आ, मेरा नाम डॉक्टर विस्टा जोशी है। मैं कृषि विज्ञान केंद्र में प्रसार वैज्ञानिक के रूप में वहाँ पे कार्यरत हूँ।
अच्छा, मेरा सवाल आपसे रहेगा कि बीजों को लेकर आज की ज़रूरत जो है वो है अच्छा बीज। अगर हमारे किसानों के पास अगर अच्छा बीज पहुंच गया तो सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। वो कैसे और कहाँ से मिलेंगे?
हाँ देखिए मैम, बीज में भी डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस होती हैं और हमारे किसान जो हैं आज के समय में कृषि विज्ञान केंद्रों से जुड़ के इसके बारे में काफ़ी अच्छा अवेयर हैं। तो हम लोग जो हैं अपने यहाँ से अपने स्तर से भी हम कृषकों को अच्छा बीज देते हैं। हम जो हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इंडिया में जितने रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं, और क्योंकि मेजरली ये जो क्षेत्र है ये पल्सेस का है, तो कानपुर में जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है आईसीआर का, हम वहाँ से अच्छी वैरायटीज़ लेके आते हैं, अच्छे बीज लेके आते हैं। हम को हमारे सीडर प्रोग्राम में हम ब्रीडर बीज अपने यहाँ लाते हैं, अपने प्रक्षेत्र पर उसको लगा के फाउंडेशन तैयार करते हैं, वो हमारी मॉनिटरिंग में रहता है और उसे करने के बाद हम उसे डिसेमिनेट करते हैं जनपद में और वो हमारे कृषकों तक जाता है और उसके बाद फिर उससे वो सर्टिफाइड सीड उसको आगे उसको फर्दर चेन में लेके आते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, बैठिए। बहुत धन्यवाद जी। सर आप भी खड़े हो जाइए। नमस्कार जी,
नमस्कार मैडम।
क्या नाम है आपका?
लक्ष्मी नारायण चतुर्वेदी।
अच्छा, लक्ष्मी नारायण जी, काफ़ी सुना हुआ नाम लग रहा है आपका। अच्छा, ये बताइए कि अगर हमारे किसानों की तस्वीर और तरक्की दोनों अगर हमें एक साथ लेकर चलना है तो क्या करना पड़ेगा?
त्रिस्तरीय खेती करे, घर में राखे गाय, आय बढ़े, लागत घटे और आमदनी बढ़ जाए। हम चूँकि प्राकृतिक खेती का भी कार्य करता हूँ, मेरा 2021 में मुझे बनाना मैन ऑफ बुंदेलखंड की उपाधि भी मिली। लोग बाग कहते बुंदेलखंड में केला नहीं हो सकता है। यहाँ मैंने बहुतायत में केला उत्पादन किया और छः प्रांतों की जो प्रतियोगिता थी उसमें द्वितीय स्थान प्राप्त किया। कृषि कार्यों में सहयोग, कृषि के लिए 2013 में तत्कालीन जो इस समय प्रधानमंत्री जी हैं, गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, श्रेष्ठ किसान के रूप में सम्मानित किया। 2014 में महाराष्ट्र सरकार ने मुझे सम्मानित किया। 2015 में तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश जी ने किया है। 2022 में प्रमुख सचिव जी ने किया है और कल मुझे सीएससी सम्मानित करने जा रहा है श्रेष्ठ किसान के रूप में। और एक नई बात इस जनपद में ये हुई कि यहाँ के जो जिलाधिकारी हैं इनकी बहुत दूरदृष्टि है और उन्होंने जब मैंने एक प्रपोजल रखा कि और जगह चंदन हो सकता है तो हमारे जनपद में क्यों नहीं, जबकि चौदहवीं शताब्दी का इतिहास मिलता है कि यहाँ बहुतायत में चंदन होता था।
अच्छा,
आला खंड में भी इसका वर्णन आता है।
हम्म,
जब बेला सती हुई है तो चंदन से जलाई गई तो उसका उल्लेख आता है।
और एक राम त्रिपाठी जी हैं जो पेरिस यूनिवर्सिटी में थे, इस समय बंगलौर रहते हैं, उनका बड़ा योगदान रहता है, इसलिए उन्होंने जोड़ा। और डीएम साहब ने पूरे प्रदेश में पहला जनपद था कि यहाँ के छः किसानों को उन्होंने आईडब्ल्यूएसटी में ट्रेनिंग करने के लिए भेजा। तो हम लोगों की पाँच दिन की ट्रेनिंग हुई, पूरा समूचा समझ के आए किस तरह से हम नर्सरी लगाएं, किस तरह से देखरेख करें और किस तरह से जब चंदन हो जाए तो हार्वेस्टर करें उसकी। हम लोगों का लक्ष्य है छः लोगों का कि इस जनपद में कम से कम एक लाख पौधा लगाएंगे। हमारा ये मकसद रहता है किसान ज़्यादा न लगाए तो पाँच पेड़ लगाए।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छी जानकारी दी है। सर आप खड़े हो जाइए। नमस्कार जी, ये हमारा जो गांव है या ये जिला है, क्या रोजगार के साधन खड़े कर रहा है?
हम लोग बहुत समय से यहाँ सब बहुत वरिष्ठ और प्रबुद्ध किसान बैठे हैं, बहुत प्रगतिशील हैं सब। मैं सबसे व्यक्तिगत रूप से परिचित हूँ और हम सब मिलके बृहद स्तर पर बीज उत्पादन कार्यक्रम से जुड़े हैं और निश्चित ही उससे आय भी बढ़ी है और नौजवानों को प्रेरणा मिली है कि वो भी अपनी परंपरागत कार्य से जुड़े रहें और ज़्यादातर बच्चे खेती की ओर उन्मुख भी हो रहे हैं। धीरे धीरे तकनीक का विकास हो रहा है, उसके हिसाब से भी।
बहुत धन्यवाद जी। जी मैम नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। शकुंतला तिवारी।
आप क्या देखती हैं, खेती बाड़ी करती हैं या जॉब करती हैं?
नहीं, खेती बाड़ी करते हैं।
खेती बाड़ी करती हैं।
हाँ।
आपको लगता है खेती बाड़ी में आमदनी है?
हाँ बिल्कुल है। जो किसान की आय है वो किसान खेती से तो है।
आप कौन सी खेती करते हैं?
हमारे यहाँ सभी खेती होती है। वैसे मुझे सबसे पसंद बागवानी है। जो बागवानी में फ़ायदा है वो इसमें नहीं होती फ़ायदा। क्योंकि नहीं कि पानी बरस गया, ओला पड़ गया तो फिर वो फसल बर्बाद हो जाती ना।
बाकी में नहीं है। हाँ हाँ हाँ,
इसलिए बागवानी तो बच कुछ ना कुछ तो दे के जाती है।
आप बहुत समझदार हैं और ये समझदारी वाली चीज़ें बाकियों ने नहीं समझी कि देखिए ओला है, आपदा है, अगर इससे बचना है तो बागवानी में चले जाओ। बहुत धन्यवाद जी। ठीक है, बैठ जाइए, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी है। जी सर नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। शिव शंकर चतुर्वेदी। सरकार की तो जो भी नीतियां हैं, यदि किसान धरातल पे काम करेगा तो सरकार से उसको बहुत कुछ मिलता है। तो हमारी ऐसी मंशा है कि हम अपने परिवार को हर सीजन का फल खिलाएं और जिससे हमारी आमदनी भी दूनी हो, क्योंकि फल फल से हम अमरूद ही लाखों रुपए का बेच लेते हैं। किसान यदि गेहूं करता है या मटर करता है तो उसको एक एकड़ में ज़्यादा बहुत अच्छी फसल होगी हमारी तो पच्चीस से तीस हज़ार रुपया मिल पाता है। पर हम जब फल एक एकड़ में यदि हम नींबू ही लगाएं तो हम दो लाख रुपए उससे कमा सकते हैं।
अच्छा।
जी हाँ।
जी।
अमरूद हम एक डेढ़ लाख का बेच लेते हैं और बाकी जो जो हमने गैप छोड़ छोड़ रखा है उसमें हम हर तीन महीने की फसल, सब्जियां, जैविक सब्जियां हम चाहते हैं समाज भी खाए और हम हमारा परिवार भी खाए।
ठीक है, हाँ। ठीक है, बैठ जाइए। आपका कहने का सीधा सा मतलब हो जाता है कि आपको परिवर्तन करना होगा समय के साथ, एक ही ढर्रे के साथ चलने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे समय बदल रहा है आप अपनी खेती को भी बदल लीजिए। देखिए, एक ही खाना खाने से आप परेशान हो जाते हैं, तो ये तो हमारी मिट्टी है, ये सांस लेती है, ये कुछ कहती है, उसे समझने की ज़रूरत है, वो है अन्नदाता। वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फ़ौरन हाजिर होता है।
हर साल फसल कटाई के बाद पराली जलाना कई तरह के प्रदूषण और स्वास्थ्य समस्याओं को जन्म देता है। पराली जलाने से पर्यावरण में carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide, sulphur dioxide और मीथेन की अधिकता हो जाती है, जिससे लोगों को आंखों में जलन, सांस लेने में दिक्कत, खुजली और एलर्जी जैसी समस्याएं बढ़ जाती हैं। ऐसे मौसम में अस्थमा के मरीजों को ज्यादा समस्या होती है। पराली जलाने से मिट्टी को उपजाऊ बनाने वाले किसान के मित्र कीट भी मर जाते हैं, जिससे मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बहुत ही क्षति पहुंचती है। किसान भाई सरकार द्वारा दी जा रही पराली प्रबंधन योजनाओं का लाभ उठाएं। पराली ना जलाएं, पर्यावरण और स्वास्थ्य को बचाएं।
अगली फसल का टेम तो इब कभी थोड़ा ही रह गया।
ताऊ किसी की फसल होई?
बेटा फसल तो ठीक है, ये भी अब पक के तैयार होगी। ये भी इसने काट के और पराली ने जला के फिर नई फसल बोने की तैयारी करूंगा।
पराली जला के?
हाँ।
ताऊ तू पर्यावरण ने तो खराब करेगा, गेली हमारी सेहत भी खराब करेगा। फसल का दाना ही जरूरी नहीं होता, बचे हुए अवशेष भी बड़े काम के हो हैं। इनकी जैविक खाद बना के तू मिट्टी की उपजाऊ शक्ति ना और बढ़ा सका है। और तो और इसकी जो पराल बचेगी ना उसने बेच के अलग तो मुनाफा भी ले सका है।
हाँ, इस पराली से इको फ्रेंडली पेपर और थर्माकोल बनाया जाता है। पराली का उपयोग जैव ईंधन और हस्तशिल्प बनाने में भी किया जाता है। इसका उपयोग मशरूम की खेती, डिस्पोजेबल प्लेट्स और कटलरी बनाने में भी होता है। पराली समस्या नहीं, संसाधन है। किसान भाई पराली ना जलाएं, पराली से अपनी आय बढ़ाएं।
ब्रेक के बाद बहुत स्वागत। देखिए, शाम ढलने वाली है, अंधेरा होने वाला है। कोशिश यही है कि हर किसान से बात करें और बात उत्तर प्रदेश वासियों से करें। जी, आप खड़े हो जाइए। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी। जी प्रमोद कुमार जी है। बस
विज्ञान कितनी मदद कर रही है?
नहीं अच्छा कर रहा है विज्ञान।
ये जितने अधिकारी बैठे हैं, कभी आए हैं आपके खेतों में?
नहीं नहीं आ, नहीं खेतों में आए हमारे गांव हमारे गांव में ये प्रशिक्षण किया है हम लोगों को जागरूक किया है हम लोगों को दवाइयाँ वगैरह भी मतलब वो दिए हैं।
हाँ, अच्छा, अगर केवीके नहीं हो तो क्या लगता है खेती में नुकसान है?
जी। हाँ जी जी बिल्कुल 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 बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा जी।
और पीएम किसान सम्मान निधि का फायदा और सब्सिडी, पानी और बिजली?
मिलता है, सब्सिडी भी मिलती है। पानी बिजली बिजली बढ़िया आ रही है।
चलिए बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी। आगे मैम आप खड़े हो जाइए। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्ते मैम, शकुंतला यादव।
आप क्या देखती हैं?
आ, मैं बस महिलाओं से जुड़े ही देखती हूँ। जैसे जिस तरह महिलाएं किसी के खेती ही नहीं तो वो बोलती मैं कहाँ से करूँ, तो मैडम की सहायता से, सर की सहायता से उन लोगों को, महिलाओं को केवीके तक ला ला के उनको प्रशिक्षण दिलवाते हैं किचन गार्डन का, ताकि कम से कम वो किचन गार्डन करके सब्जियां उगा के अपनी कुछ आमदनी कर सकती हैं।
जी बैठ जाइए। हमारी महिलाएं देखिए कितनी जागरूक हो गई हैं। पहले ये घर से बाहर नहीं आती थी, चौखट को नहीं लांघती थी, आज दूसरों की मदद कर रही हैं। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैम, मेरा नाम अंकित पटेल मैम है और मैं इस जनपद में चंदन की खेती करता हूँ।
अच्छा ये बताइए, इतनी जानकारी कहाँ से मिली आपको?
हमको पहले ए, मतलब बचपन से शौक था कि कुछ नया करने का, और पिताजी ने जॉब तो करने नहीं दी, तो अब हमारा सपना था कि कैसे मतलब ए, कुछ भी, हमारा तो ये है लक्ष्य, ऐसा कोई पौधा नहीं जो हम बुंदेलखंड में उगा नहीं सकते, और कम से कम जो कीमत है चंदन की वो बहुत हाई जाएगी। जो बुंदेलखंड में चंदन है उसमें इंसीशियल ऑयल वो बहुत हाई पाया जाएगा।
ठीक है, तो बाकी किसानों को की करा रहे हैं या सिर्फ आप अकेले कर रहे हैं?
नहीं, हम करा हम खुद कर रहे हैं, और साथ में अभी जैसे मान ले झांसी में और अपने राजस्थान में जो संपर्क में आता उसको सही सजेशन देते हैं कि आप कहाँ से पौधा लो, सस्ता पौधा, और मेन मोटिव रहता है कि आपको पौधा अच्छा मिले, स्वस्थ मिले, नहीं आप लगा लो तो वो आपका ख़राब हो जाएगा। अब हमारे पास जो चंदन है वो बुंदेलखंड में सबसे बड़ा बाग और कुछ दिनों में सबसे महंगा बाग हो जाएगा।
ठीक है जी, बैठिए। बहुत बढ़िया। आपके पिताजी की सोच भी माननीय प्रधानमंत्री जी वाली है कि जॉब नहीं करनी है, नौकरी देने वाला बनना है। नमस्कार जी, आपका क्या नाम है?
नमस्कार जी, अशोक अशोक पटेल नाम है, इसी गांव ग्राम सालाबाद के रहने वाले।
तो आप क्या लगाते हैं?
हम लगाते हैं, पहले तो हमने पेपरमेंट लगाया, तो पेपरमेंट हमने अपनी लाइफ में पच्चीस सौ रुपये किलो तक बेचा है और पच्चीस कुंटल पैदा भी किया है एक वर्ष में।
हाँ। हाँ, अच्छा।
और जो भी हम आज हैं तो कि, किसान खेती की बदौलत आज हैं।
अच्छा, हमारे टीवी के माध्यम से जो पूरा हिंदुस्तान आपको देख रहा है वो ये सुनना चाहेगा, क्या खेती से बिजनेस किया जा सकता है, खेती से बड़ा काम किया जा सकता है?
हमने छोटे से ही खेती की। बिजनेस हम तो एक छोटे से किसान हैं, छः एकड़ के काश्तकार हैं और इन लोगों को पता हो, होगा होगा कि हम कितने अमीर हैं। मात्र खेती से हमने किसी का कुछ नहीं लिया, मात्र खेती से ही है। आज भी आज भी नब्बे बीघा मूंगफली हम बोए हुए हैं।
एक बार तालियां बजा दीजिए इनके लिए। हाँ,
प्राकृतिक आपदा की वजह से थोड़ा पैदा कम हो रही है, लेकिन आज भी नब्बे बीघा हुए हैं। हाँ, समस्या कुछ नहीं है, समस्या बहुत कोई मतलब समस्या नहीं है मूंगफली में।
अच्छा, समस्या कितनी है?
मूंगफली पैदा करना बहुत आसान है।
बैठ जाइए जी।
क्या नाम है आपका?
भूपेंद्र सिंह।
अच्छा, ये बताइए क्या लगाते हैं आप?
हम मटर और गेहूँ यही खेती करते हैं।
हाँ,
गांव में लोग करते हैं, इनकी देख के थोड़ी बहुत सब खेती कर लेते हैं।
अच्छा, पड़ोसी ने जो लगाया है वो थोड़ा थोड़ा आप भी करते हैं।
हाँ, हम भी लगा लेते हैं।
अच्छा, ये बताइए कि विज्ञान की बात करूं, कोई मदद ली है आपने केवीके से?
नहीं, विज्ञान के भी की मदद देता है, जाते हैं, बीज वगैरह आते हैं, देते हैं, संदेशन देते हैं किस तरीके से खेती करिए, सब दवाइयाँ बताते हैं।
ये जो पीएम किसान सम्मान निधि के दो हजार रुपए हैं, आपके घर में किसी को मिलते हैं?
हाँ, हम ही को मिलते हैं।
अच्छा, ठीक है, बैठ जाइए।
हाँ, सब कुछ मिलता है।
तो देखिए हमारे अन्नदाताओं को सब कुछ मिलता है। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैडम। प्रेमवती।
आप क्या कहना चाहती हैं?
हम ये कहना चाहते हैं, हम भी एक समूह से हैं, अगरबत्ती का काम करते हैं। अभी मशीन भी लगा ली है हमने और बहुत अच्छा भी लग रहा आपसे भी मिल के और इतने
तो फिर आप समूह वाली नहीं हैं, आप आप हो गई हैं बिजनेस वुमन, या आप तो बिजनेस वाली महिला बन गई हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल। आपकी अगरबत्ती कहाँ जाती है?
हमारे अभी जमुना पैलेस में भी लगी थी, सो खूब बेच के अभी आए हैं और आपका इधर सुना तो हम इधर भी आए हैं आपसे।
पैसा कमाए हैं, खुश हैं आप?
बिल्कुल कमाए हैं, बिल्कुल खुश है।
क्या बात है, तालियां भाई हमारी महिला के लिए, बहुत बढ़िया। बैठ जाइए। हाँ जी सर, आप भी खड़े हो जाइए। क्या नाम है आपका?
हेमंत निस्वा। हमारे यहाँ तो अब इस समय धान पर बहुत फोकस है और धान बहुत अच्छा किया जाता है और हम कई साल से जैविक धान कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
पिछले साल हमको ज़िले में प्रथम पुरस्कार मिला था धान पर, तेरह कुंटल प्रति कुंट बीघा पे, माने लगभग तीस कुंटल एकड़ पे पैदा हुआ था।
हाँ हाँ
तो हमारे यहाँ धान की बहुत अच्छी पैदावार हो रही है और हमारे यहाँ किसान ज़्यादातर धान पर और गेहूं पर प्रयास कर रहे हैं। जो योजनाएं चल रही हैं उनका लाभ मिल रहा है, हम लोगों को तो मिल रहा है।
जी, ठीक है, बैठिए। योजनाएं जो चल रही हैं उसका लाभ मिल रहा है, लाभ लेने वाला चाहिए। जी हाँ जी, नमस्कार।
नमस्कार, सुभाष द्विवेदी।
क्या नाम है आपका? सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है खेती में जानकारी का होना। कितनी जानकारी मिल जाती है?
काफ़ी जानकारी होती है हर मीटिंग में, हर केवीके के द्वारा भी हम लोगों को जानकारी मिलती है और कृषि विभाग के द्वारा भी।
हाँ।
और सबसे अच्छी बात जो है, मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा दो चीज़ों के लिए। उन्होंने जब से एमएसपी लागू की है, ये बहुत अच्छा रहा किसानों के लिए, क्योंकि उसको ये पता चल गया कि ये फसल इस इस रेट में बिकेगी। नहीं तो किसान को ये जानकारी नहीं रहती थी क्या बो दें क्या नहीं बो दें। इसको इससे पहले जानकारी होती है तो किसान को ये पता रहता है कि हम कौन सा सीड बोएं।
हम्म।
और एमएसपी के आने से काफ़ी फ़ायदा है।
चलिए बैठिए, बहुत अच्छी आपने बात कही है। क्या नाम है आपका?
मोहित गोस्वामी, रूरा मल्लू का रहने वाला हूँ।
हाँ जी। हाँ हाँ
इस देश को, विश्व को जैविक और आयुर्वेदिक देने वाला भारत देश है।
हाँ।
जिस प्रकार जैविक के साथ हम विज्ञान को जोड़ लेंगे तो हम विश्व में विश्वगुरु हो जाएंगे।
हाँ। जी।
हाँ, और मैंने केवीके से टीडीसी से गेहूं लिया था इस बार कर्ण वंदना, तो समथिंग पैंसठ कुंटल पर हेक्टेयर मैंने उसका उत्पादन लिया। एक्चुअली वो सर्टिफाइड गेहूं था और उसमें कोई मिक्सअप नहीं था, ये इस वजह से।
जी जी, ठीक है। चलिए बैठिए, जानकारी बहुत है हमारे किसान भाइयों के पास। देखिए अंधेरा हो रहा है इसलिए इजाजत चाहूंगी, यही नहीं रुकेंगे। उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश के किसानों को आप सुन रहे हैं, कितने जागरूक किसान हैं, किस तरह से विज्ञान से जुड़ रहे हैं। तो आज की चर्चा किसान और विज्ञान यही समाप्ति की ओर आगे बढ़ता है। नमस्कार।